बता दें, आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने अपनी कमर कस ली है। 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारियों में बीजेपी ने दीवार लेखन अभियान प्रारंभ किया है, जिसका शुभारंभ सोमवार को मकर संक्रांति के दिन हुआ। वहीं UttarPradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर में भाजपा के दीवार लेखन अभियान का शुभारंभ किया है। बीजेपी ने घर घर पुताई अभियान में सीएम योगी आदित्यनाथ ने हिस्सा लिया है और भरे जोश के साथ उन्होंने दीवार पे लिखा है, फिर एक बार मोदी सरकार। तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं। दीवार लेखन अभियान में सीएम योगी आदित्यनाथ ने हिस्सा लिया है और उन्होंने ये नारा दिया है, फिर एक बार मोदी सरकार। और देखिए किस तरीके से चित्र बनाते हुए नजर आ रहे हैं सूबे के मुखिया। तो सीधी तस्वीरें सीएम योगी आदित्यनाथ की, जहां दीवार पर उन्होंने लिखा है, फिर एक बार मोदी सरकार।
भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। जेपी नड्डा योगी आदित्यनाथ जिंदाबाद जिंदाबाद। जेपी नड्डा योगी आदित्यनाथ जिंदाबाद जिंदाबाद। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। भारत माता की।
प्रेम पाठक ब्यूरो चीफ हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रेम, ये तस्वीरें निकल के आ रही है जहां बीजेपी के अभियान को आगे बढ़ाते हुए तमाम दिग्गज नजर आ रही हैं।
बिल्कुल श्रुति, देखिए बीजेपी के पेंटिंग अभियान की जो है वो शुरुआत हो चुकी है और उसमें सभी दिग्गज नेताओं ने इसकी शुरुआत करी है, चाहे वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हों, केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर हों, जेपी नड्डा हों या फिर अन्य वरिष्ठ नेता, सभी ने जो है ये पेंटिंग आज बनाकर जो है इस अभियान की शुरुआत करी है। और इस अभियान के जरिए लक्ष्य रखा गया है कि पूरे देश के अंदर कमल के निशान को हर दीवार तक पहुंचाया जाए और इसकी शुरुआत आज UttarPradesh में भी हो चुकी है। गोरखपुर के दौरे के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज इसकी शुरुआत करी है। अपने हाथों से बाकायदा उन्होंने कमल को बनाया है और उसके नीचे उन्होंने लिखा कि एक बार फिर मोदी सरकार। तो इस स्लोगन के साथ में आज इस अभियान का आह्वान जो है वो किया गया है। योगी आदित्यनाथ ने अपने संबोधन के दौरान कहा कि इस कड़ाके की ठंड में भी कार्यकर्ताओं के बीच में गजब का जो जोश है वो देखने को मिल रहा है और ये इस बात का कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि प्रश्न चिन्ह का ये निशान है कि आने वाले दिनों में बीजेपी की एक बड़ी जीत होने वाली है। और इसके साथ ही उन्होंने इस बात को भी कहा कि इस बार लक्ष्य रखा जाए कि 400 पार इस बार जो है वो बीजेपी पूरे देश के अंदर जो है वो सीटें लेकर आए। तो इस तरीके से कह सकते हैं उन्होंने इसकी भी शुरुआत करी और इस तरीके से अपने संबोधन के दौरान बातों को कहा। साफ तौर पर लक्ष्य है कि बीजेपी चाहती है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन किया जाए। बीजेपी की जो योजनाएं रही हैं, बीजेपी की सरकार के दौरान जो कार्य किए गए उनको हर जन जन तक पहुंचाया जाए और इसको लेकर जो सभी की भागीदारी है वो सुनिश्चित हो। खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज इसके लिए शुरुआत करी है, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने शुरुआत किया, जेपी नड्डा हो, सभी जो जितने भी बीजेपी के वरिष्ठ नेता रहे हैं उन्होंने इस अभियान की शुरुआत करी है। उस अभियान के जरिए एक मैसेज दिया है वॉल पेंटिंग अभियान की शुरुआत के जरिए। और सबके पीछे का मकसद है कि बीजेपी को हर जन जन तक पहुंचाया जाए, हर एक मतदाता तक बीजेपी की जो योजनाएं रही हैं, बीजेपी की जो कार्यशैली रही है वो उन तक पहुंचे और उसी को लेकर आज इस अभियान की शुरुआत जो है वो की गई है।
जी बिल्कुल, नए नए अभियान की शुरुआत बीजेपी के द्वारा की जा रही है। इस अभियान के तहत जो एक नया नारा भी दिया गया है, सीएम योगी आदित्यनाथ ने ये नारा दिया है, क्या लगता है बीजेपी जो पाना चाहती है वो हासिल हो सकता है आने वाले दिनों में? क्या रणनीति नई लेके आने वाली है वो?
स्वीटी, देखिए, बीजेपी माइक्रो मैनेजमेंट में इन दिनों जुटी हुई है। हर एक सीट को लेकर, हर एक बूथ को लेकर उसकी तरफ से जो है वो अध्ययन किया जा रहा है, विश्लेषण किया जा रहा है और हर एक चीज़ को तह तक देखा जा रहा है कि किस तरीके से बीजेपी हर एक बूथ पर अपना कब्जा कर सकती है और उसको लेकर ग्राउंड जीरो तक की जो कह सकते हैं रणनीति है वो बीजेपी ने तैयार करी है। और अलग अलग माध्यम से, चाहे वो मोदी भाईजान जैसी योजना अभियान की शुरुआत हो या फिर जो है वो वॉल पेंटिंग अभियान की शुरुआत हो या फिर अन्य अभियानों की शुरुआत हो, लगातार बीजेपी की तरफ से अलग अलग तरीके के इनिशिएटिव किए जा रहे हैं जिनके जरिए वो लोगों के बीच में अपनी पैठ को बना सके, अपनी मौजूदगी को दिखा सके और कहीं ना कहीं अपनी प्रेजेंस को दर्शा सके और उसको लेकर लगातार इस तरीके से कार्य किए जा रहे हैं। शीर्ष नेतृत्व से लेकर बूथ स्तर तक की बीजेपी पूरी तैयारी कर रही है। हर एक सीट को लेकर मंथन किया जा रहा है। यूपी की बात करें स्वीटी, तो देखिए सबसे अहम यूपी ही है क्योंकि 80 लोकसभा की सीटें हैं और इसीलिए कहते हैं कि दिल्ली का रास्ता जो है वो यूपी होकर जाता है और यूपी दिल्ली की दशा और दिशा दोनों को तय करता है। ऐसे में पार्टी का भी विशेष तौर पर जो फोकस है वो यूपी में है कि किस तरीके से यूपी के अंदर वो अपने प्रदर्शन को बेहतर करे, जिसका साफ तौर पर फायदा आने वाले 24 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को देखने को मिले। और उसी को लेकर हर तरीके से बीजेपी अपनी रणनीति बना रही है। हर एक सीट को लेकर मंथन किया जा रहा है, हर एक बूथ को लेकर मंथन किया जा रहा है, प्रत्याशियों के चयन को लेकर क्या रणनीति रहेगी, किस किस रणनीति के तहत क्या कुछ उसके जो मेन अभियान है वो उसमें रहेंगे, किस तरीके से जो है वो समीकरणों को साधा जाएगा। तो हर एक चीज़ का कह सकते हैं विशेष तौर पर जो है वो अध्ययन किया जा रहा है और उसी के जरिए बीजेपी कहीं ना कहीं पूरी तैयारी कर रही है कि इस बार वो 400 प्लस का।
और कोई भी चूक बीजेपी इस बार नहीं करना चाहती क्योंकि कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रियम तमाम जानकारियों के लिए।